अब्रिवन मैं हूँ रशनी और आप देख रहे हैं मेरा चैनल इंडिया लाइस्टाइल भी रशनी आज को जो वीडियो है यह वीडियो है कि आप अपने नेल्स को कैसे स्ट्रॉंग हेल्दी और उनकी डोट को कैसे बठा सकते हैं बहुत सारी रड़ियां ऐसी है जो चाहती है कि उनके नेल्स लंडे हूँ लेकिन फिर भी वो कोशिश करती है और उनके नेल्स वीख होते हैं और उनकी कुछ ही दोनवाद नेल्स पूड़ जाते हैं उनकी कोशिश नाकाव्याब रहती है लेकिन आज मैं आपको कुछ एसे ट और इसको छीलने के बाद ऐसे दो तुकडों में काट लेना है फिर इसको दस मिनड़ तर अपने नेल्स पे ऐसे रब करना है लेसुन में पोटेशियम, फासफोरेस, मेगनीशम होता है जो हमारी नेल्स के लिए बहुत ही ज़ादा ज़रूरी होता है इससे हमारे नेल्स की इसको बढ़ावा मिलता है अगर आपके नेल्स पीले है इंपर दाग धब्बे है तो इस नेगु के वज़े से आपके जो नेल्स के दाग धब्बे होंगे पीला पन होगा वो निकल जाएगा ऐसा आपको 10-10 मिनट तक करना है और एक चीज और ध्यान रखे इस काम को आपक और जब आपके नेल्स के धब्बे निकल जाएगे हट जाएगे तो उसके बाद आपको इस प्रोसेस को छोड़ देना है नीबू के अंदर सिट्रिक एसे विटामिन सी ये सारी चीजे होती है जो की दाग धब्बो को हटाने में काम आती है थार्ड हैक अगर आपके नेल्स और अपने नेल्स कर दस मिनट के लिए मसाज करनी है विटामिन ए आपके क्यूटिकल्स को और आपके नेल्स को मोश्चराइज करता है और आपके नेल्स को शाइन देता है और हैल्दी बनाता है मसाज करने के आदे घंटे बाद अपने नेस को नॉर्मल पानी से वॉश कर लेना है फोर्थ टिप आपको एक बाद का और ध्याँ रखना है जब आप किचन में काम कर रहे हूँ तो कोई भी गरम चीज अपने हाथों से ना उठाए इससे क्या होता है कि आपके नेस भी उन धरम चीजों को टच करते हैं और आपके नेस क्रैक होने लग जाते हैं अब आपको अगर आपके नेस क्रैक हैं तो उसके लिए क्या करना है रोज रात को अपने नेस 10 मिनट तक सर्सों के तेल में डुगो कर रखने हैं दस मिनट बाद इस तेल की अपने नेस पर मसाज करनी है ऐसा आप पांच मिनट तक कीजिए और रात को अपने नेस को ऐसे ही छोड़ देना है कुछी दिनों में आपके नेस हेल्दी हो जाएंगे और जो वो क्रैक हो चुके हैं नेस वो भी ठीक हो जाएंगे इसके लिए अपको हलका गरम पानी लेना है और इसके अंदर अपने नेस तक ऐसे दुबो के रखी हैं इससे क्या होगा आपके नेस में जितनी भी डर्ट है वो सारी निकल जाएगी और आपके नेस एक्दम साफ हो जाएगी आपके नेस साफ होंगे तो उससे आपके नेस healthy भी अपने आप हो जाएंगे आपको आज का वीडियो कैसे लगा ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज उसे डाइक कीजिए और आप फ्यूचर में कैसे वीडियो देखना चाहते हैं ये भी मुझे कमेंट करके बताएं ताकि मैं आपको और भी अच्छे अच्छे वीडियो दिखाते रहूँ तो फिर मिलेंगे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई